हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सीमा और आपको स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं लेके आई हूं और एक न्यू रेसिपी। आप लोगों तो बहुत तरीका से dahi vada बना के खाए होंगे और मैंने भी मेरा चैनल में डाल चुकी हूँ dahi vada कैसे बनाया जाता है। जो नहीं देखा है जाके आप देख सकते हैं। और टोमेटो vada भी ऐसे ही बनाएंगे बहुत ही आसान तरीका से। और ये ना एक ओडिशा का और एक फेमस चटपटा यम्मी सा डिश एक टमाटो बड़ा, और बहुत ही टेस्टी बनता है। और बनाना जितना इजी है खाने में उतना ही टेस्टी होता है। एकदम सा चटपटा टमाटो बड़ा बन के तैयार होगा और एकदम सॉफ्ट जूसीदार बनेगी। और मेरा रेसिपी आप लोगों को अच्छा लगे तो please like, comment and subscribe करना बिल्कुल ही बिना भूले। वीडियो को फुल वॉच करिए, बहुत ही शानदार रेसिपी फ्रेंड्स, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। तो चलिए फ्रेंड्स रेसिपी स्टार्ट करते हैं, कैसे बनाया जाता है। तो आइए फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक कप उड़द का दाल को भिगा कर रखा है। तो ये ना ओवरनाइट मैंने भिगा दिया था, मैं चार से पाँच घंटा भिगाना ज़रूरी है। तो अच्छा से भीग चुका है। तो ये देखिए, और पानी को ना क्लीन करके मैंने लिया है। और एक ना मिक्सी जार लेंगे और मिक्सी जार के अंदर डालेंगे दाल को और थोड़ा सा पानी डाल के ना आ, पीस के तैयार करेंगे। ज़्यादा भी पानी नहीं डालेंगे, हल्का पानी डालेंगे, ज़रूरत के हिसाब से पानी डालेंगे। और उसके बाद ना चलाएंगे और ज़्यादा पतला की ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करेंगे। तो चलिए पीस के तैयार करते हैं, मैं आपको दिखाऊंगी। तो ये देखिए मैंने पीस के तैयार कर दिया। तो इस तरीके से होना चाहिए देखिए। और ऐसे ही आ, सारा बैटर को ना पीस के तैयार करेंगे। तो आ, मिक्सी जार को क्लीन कर देंगे अच्छा से, जितना भी बैटर है मिक्सी जार के अंदर इस तरीके से निकाल के एक बाउल में रखेंगे। सेम प्रोसेस से मैंने ना पूरा जितना भी दाल था पूरा पीस के तैयार कर दिया। बस ये देखिए, और हाथों से ना इस तरीके से ना मिक्स करते जाइए पाँच मिनट तक, अच्छा से मिक्स करना ज़रूरी है। तो ये देखिए, और जितना अच्छा से मिक्स करेंगे व फेंटेंगे उतना ही अच्छा फ्लफी हमारा बड़ा बा बड़ा बन के तैयार होगा। तो इस तरीके से कंटिन्यू मैंने ना तीन से चार मिनट तक चलाया इस तरीके से। तो इसको ना रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे एक प्लेट दे के एक से डेढ़ घंटा के लिए। तो ये देखिए आ, मैंने तीन टमाटो लिया एकदम लाल लाल वाला। तो ऐसे कट लगाएंगे इस तरीका से। इस तरीके से कट लगाने से क्या होता है ना, जब हम बॉईल करेंगे तब छिलका बहुत ही आसानी से निकल आएगी। तो इस तरीके से देखिए, और सारा टमाटर को ऐसे ही कट लगा के रेडी करेंगे।
कट लगा दिया।
आप ना ज़्यादा भी टमाटर ले सकते हो, लेकिन मैंने तीनों टमाटर लिया, तीनों टमाटर से ही ये बन के तैयार हो जाएगी, क्योंकि मैंने एक कप डाल लिया है इसलिए। तो इसको ना चलिए बॉईल करते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए मैंने कढ़ाई पे पानी एक गिलास डाला है और पानी अच्छा खासा बॉईल भी आ रहा है। तो इसमें डालेंगे टमाटर और आधा इंच मैंने अदरक लिया और चार मैंने कोला लहसुन डाला। देखिए चार कोला लहसुन। उसके बाद ना लीड दे के छोड़ देंगे बॉईल होने के लिए। तो ये देखिए बॉईल भी हो चुका है। तो देखने में पता चल रहा है ना अच्छा से ये बॉईल हो चुका है। तो एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे और पानी को ना फेंकेंगे नहीं, वही पानी को ना बाद में यूज करेंगे। तो एक प्लेट में पहले ट्रांसफ़र करेंगे और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद आ, मिक्सी जार में डाल के ना पीस के तैयार करेंगे। तो लग तो ये देखिए फ्रेंड्स आराम से ना छिलका निकल आ रहा है ना, तो आराम से देखिए इस तरीका से निकल आएगी बहुत ही आसानी से। तो ये हल्का हल्का गुनगुना है तो पूरा तरीका से ना ठंडा करेंगे। तो ठंडा होने के बाद मिक्सी जार में डाल देंगे इस तरीका से और लहसुन अदरक को भी डाल देंगे और बिना पानी डाल के चलाएंगे। तो ये देखिए हमारा प्यूरी बन के रेडी हो चुका है। तो ये पानी को ना गर्म करेंगे। पहले जो टमाटो बॉईल किया था वही पानी को, तो देखिए गर्म करने के बाद उसी में डाल देंगे टमाटो का प्यूरी व tomato soup भी आप बोल सकते हो। तो देखिए टमाटो प्यूरी डाल दिया और उसके बाद ना इसमें काफ़ी सारा पानी डालेंगे। तो देखिए और दो गिलास करीब मैंने कम से कम इसमें एक लीटर पानी डालना है। तो ये देखिए और एक बार मैंने पानी डाला, एक लीटर करीब मैंने पानी डाल दिया बस। और अच्छा खासा ना बॉईल आने के लिए छोड़ेंगे। और इसमें ना थोड़ा मसाला भी कुछ यूज करेंगे। तो क्या क्या मसाला यूज करेंगे तो ये देखिए, तो लाल मिर्ची पाउडर मैंने एक चम्मच लिया, हल्दी पाउडर थोड़ा सा लिया और काली मिर्ची पाउडर एक चम्मच, तीखा वाला रेड चिल्ली पाउडर एक चम्मच और भुना हुआ जीरा पाउडर, नमक लिया और ये ना सांभर मसाला पाउडर ये एक चम्मच भर के डालना है। इससे बहुत खुशबू अच्छा आता है, है तो आप ज़रूर ऐड करिए। तो मसाला को ना इसमें डाल देंगे बस और अच्छा से मिक्स करेंगे और बॉईल आने के लिए छोड़ देंगे। और धीरे धीरे हल्का ये ना गाढ़ा हो जाएगी। तो ज़्यादा भी गाढ़ा नहीं करेंगे क्योंकि ज़्यादा गाढ़ा करेंगे पानी को तो जब हम बरा डालेंगे ना बरा सोख नहीं करेगी। तो ये तो ये देखिए अच्छा खासा बॉईल भी आ रहा है और हाई फ्लेम रख के ना गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम में बहुत ही अच्छा खासा बॉईल आएगा। तो ये देखिए मैंने इमली पानी लिया, आधा कटोरी डाल दिया। और ना ये इमली को मैंने क्या किया, पहले भिगो के रख दिया था, उसके बाद ना उसको अच्छा से मैश करके एक स्टेनर में छान के इमली का पानी को इसमें यूज किया। तो इससे क्या होता है ना, हाँ, खट्टा खट्टा चटपटा ऐसे फ्लेवर आता है। और इसमें चाहिए तो आप चीनी भी एक चम्मच करीब डाल सकते हो, लेकिन मैं चीनी नहीं डालूंगी। तो ये देखिए हल देखिए थोड़ा कम हो गया ना, तो इस तरीके से होना चाहिए और जैसे ये हल्का ठंडा हो जाएगा ना तो गाढ़ा हो जाएगी। तो चलिए एक ना तड़का रेडी करेंगे। तो उसको रखेंगे साइड में। अभी परफेक्ट है हमारा tomato soup बा tomato Pani. तो ये फ्राई पैन लिया मैंने, देखिए गैस पे रख दिया और जैसे ये गर्म हो जाएगी इसमें ना थोड़ा सा डालेंगे ऑयल। तो ये देखिए मैंने सरसों का ऑयल लिया और डेढ़ चम्मच करीब ऑयल डाला। ऑयल जैसे गर्म हो जाएगी ना इसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग, और हींग है तो जरूर ऐड करिए। और ये राई मैंने डाल दिया एक चम्मच करीब सरसों राई, आधा चम्मच जीरा और दो ना सूखा वाला मिर्ची डाला। और उसके बाद जाएगी करी पत्ता। बस ये हमारा तड़का रेडी है। तो तुरंत लेके ना तड़का लगा देंगे सूप में, tomato soup में। तो इस तरीका से और तुरंत उसमें ना ढक देंगे लीड को, क्योंकि उसका फ्लेवर बाहर नहीं जाएगी, खुशबू अंदर ही रहेगा। तो इस तरीके से चलिए उसको ना साइड में रख देंगे। हमारा tomato Pani व tomato soup कुछ भी आप बोल सकते हैं, ये रेडी हो चुका है। तो उसको रखेंगे साइड में और एक पानी रेडी करेंगे। तो देखिए मैंने नॉर्मल पानी लिया और उसमें नमक डालेंगे और नमक मिला के ना उसको रखेंगे साइड में इस तरीके से। तो ये देखिए डेढ़ घंटा हो चुका है और हल्का फ्लॉपी भी हो गया। और फिर से ना इस तरीके से अच्छा से मिक्स करेंगे फिर से तीन से चार मिनट तक। और इसमें ना देखिए मैंने एक मीडियम साइज का प्याज को इस तरीके से चॉप करके लिया है और कुछ ना करी पत्ता को भी चॉप करके लिया, आधा चम्मच जीरा और धनिया पत्ता को भी कुछ चॉप करके लिया और बहुत ही अच्छा लगेगा इस तरीके से ट्राई करिए। और इसमें ना मिलाएंगे नमक, तो स्वाद अनुसार नमक डाल दे और अच्छा से ना मिक्स करेंगे। और उसमें थोड़ा सा दो तीन चम्मच करीब सूजी डाल लेंगे। इससे क्या होता है ना क्रिस्पीनेस आएगी और अच्छा भी लगेगा। तो मैंने ना और एक चीज भूल गई थी, तो ये देखिए कुटा हुआ अदरक लहसुन और हरी मिर्ची को इस तरीके से मैं दरदरा कूट के डाला है। तो ये देखिए और अच्छा से फिर से मिक्स करेंगे इस तरीके से। तो ये तो बड़ा बा बड़ा कैसे तलते हैं मैंने तो बहुत बार आपको दिखाया, फिर भी ना हाथों में थोड़ा पानी हाथ होके ना बस बैटर लेंगे और एक ना अंगुली में शेप देके हाथों को उल्टा कर देंगे तो एक शेप बन जाएगी इस तरीके से।
बैटर रेडी है फ्रेंड्स।
और पहले से ही मैंने कढ़ाई पे तेल डाल के गैस पे चढ़ा कर रखा है, तेल भी ऑलरेडी गर्म हो चुका है। तो चलिए बड़ा तलेंगे। तो देखिए गरम है तेल, तो इस तरीके से हाथों को उल्टा उल्टा कर देंगे तो ये हमारा बड़ा बन जाएगी शेप। तो ये देखिए बहुत ही आराम से डालना है क्योंकि तेल ऐसे भी गर्म है, नहीं तो छींटा भी आ सकता है। तो क्रिस्पी हल्का हल्का जैसे वन साइड क्रिस्पी हो जाएगा ना, उलट पलट करके और गोल्डन ब्राउन बा क्रिस्पी होने तक उसको फ्राई करेंगे। तो एक बड़ा इस तरीके से हो गया देखिए। और जो बड़ा हो गया ना उसको निकाल देंगे एक्सटेनर में इस तरीका से। बस बहुत ही आसान है, ऐसे ही जितना भी बैटर है सेम प्रोसेस से ही बना के तैयार करेंगे। तो ये देखिए सारा बड़ा मैंने तल के रेडी कर दिया। तो चलिए फ्रेंड्स, और उसके बाद क्या करेंगे, ये जो नमक पानी पहले से बना कर रखा है ना, वही पानी में बड़ा को डाल देंगे इस तरीके से और दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। सारा बड़ा मैंने डाल दिया, दो मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे और दो मिनट बाद ये देखिए, और इस तरीके से ना हल्का हल्का पानी से निचोड़ देंगे और एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे। और ज़्यादा कस के नहीं निचोड़ेंगे, इस तरीके से हल्का हल्का निचोड़ने से क्या होता है ना, जब हम टमाटो पानी में डालेंगे व tomato soup में डालेंगे ना, अच्छा से अंदर तक जाएगी। तो ये देखिए सारा बड़ा को मैंने निचोड़ के रेडी कर दिया और एक एक करके tomato soup व tomato पानी में डालेंगे इस तरीके से। और है ना बहुत ही आसान और देखने में जैसे ही खाने में ऐसे ही पूरा चटपटा यम्मी सा लगता है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से आप भी बना के खाइए। तो देखिए सारा बड़ा को मैंने डाल दिया tomato soup में और उसके बाद ना एक से दो घंटा के लिए छोड़ देंगे। अपना आधा घंटा में भी खा सकते हैं, लेकिन जितना देर रखेंगे ना उतना ही टेस्टी लगता है। बस लीड दे के ना छोड़ देंगे कुछ समय के लिए, दो घंटा में।
और उसके बाद देखिए मैंने इस तरीके से सर्व किया है, कटा हुआ धनिया पत्ता, प्याज और थोड़ा सा ऊपर से मैंने डाला है काला नमक। अपना पतला नमकीन भी इसमें डाल के खा सकते हैं, बहुत ही जूसीदार और सॉफ्ट बनता है सच में। इस तरीके से ट्राई करिए, बहुत ही टेस्टी लगेगा। हाँ फ्रेंड्स, लेकिन वीडियो मेरा थोड़ा लॉन्ग है, लेकिन देखिए बहुत ही शानदार रेसिपी है। तो मेरा रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज के लिए टाटा फ्रेंड, जय जगन्नाथ।